आयुद्या में 22 जर्वरी को प्रभुराम विराजमान होंगे प्रभुराम के विराजमान होने को लेकर पूरे देश में रामभक्त उस्साहित हैं हर रामभक्त के मन में यालालसा होती है कि वह आयुद्या में बन नहें रामलला के भब मंदर में कुछ ना कुछ अर्पित करे सैदे ही वज़ा है कि जोधपूर की देशी घी और कमबोडिया के रज थाइलेंड की हल्दी के बाद अब गुजरात के रामभक्त राम जनम्भूम परिशर में रामलला के निमित 108 फुट लंबी अगरबत्ती समर्पित करना चाहते हैं और इस अगरबत्ती को बनाने में भी लगभग तीन से चार महीने का वक्त भी लगा है अगरबत्ती का निर्माण करने वाले कारिगरों की माने तो यहां अगरबत्ती 45 दिनों तक प्रजुलित होगी साथ ही 15 से 20 किलो मीटर तक की एरिया में इसकी सुगंध जाएगी यानि की कहा जाए कि रामबंदिर परिशर अब गुजरात के सुगंधित अगरबत्तियों से सुगंध होगा साथ ही 20 किलो मीटर के चारों तरफ इसकी खुच्बू का आनंद भी रामभग उठा सकेंगे देना चाहते हैं तो वेठ वरुप में एक अगरबत्ती दुपसली बनाया है वो दूपसली है वो गाई के पंच गविय में से बनाया हुआ है वो गाई का घी है उसमें हवन सामगरी है जाओ है तल है हवन और गुगल भी है और उसको उसका टोटल वज़न होता है पैंटी सो किलो तक और वो दूपसली हम गुजरात से लेके गुजरात की जनता की तरफ स हो दूपसली है वो 108 फुट लंबी है और 45 दिन के लिए प्राजलित होगी और उससे हिसाब से उसका जो आजुवाजु का जो एरिया है वो 15-20 किलोमेटर की बीच में उसमें उसका एक दम सुगन सब प्रसराजित होगा और वो एक आहलादा एक वातावरण अवध्या के लिए रामलला के लिए हिंदुस्तान के लिए भारत वर्ष के सब लोगों के लिए बनाएगा और भगवान राम को हम इसी तरह से सरमर्पित करना चाहते हैं क्या नाम आपको? हमारी टीम का सब का नाम है मैं आपको सब को जरा राम भाई है मेरे साथ है विया भाई है जिसने बना के बहुत मैनत किया है हाँ ऐसे एक के गुजरात के भक्तों ने एक ऐसी बहुत विशाल 108 फुटकी एक दूबत्ती बनाई है पंजिगब बिश्टे और उसमे सुगंजित हमन सामग्री बगरा और डाल करके और सुना है वो ला रहे हैं और लाकर के यहां दान देंगे वो जलाएंगे वो लगबख एक महिने स्वा महिने तक जलती रहेगी और उसी सुगंज बताते हैं अब वो लोग तो बताते हैं कि इसकी कम से कम 10-20 किलो मीटर तक जाएगी अब आगे जब जलेगी तब उसको द्रिखा जाएगा लेकिए यह तो सब किसी से कोई मांगा तो गया नहीं सब अपनी पेड़ना से सब लोग दे रहे हैं अब किसी के मन में कौन भाव आ रहा है उसी भाव से दे रहा है जिसे अलीगर में कुई चार कुंटर कर ताला बनागे रखे हुए है उसकी बताते हैं पंद्रा फिट की चावी है तो अब बनाया उसकी मन में भाव आया होगा एक ऐसा ताला बना दिया जो आज तक बने ही नहीं तो लोग ऐसी चीज़ प्रगु को देने की कल्पना करते हैं कि जो अजू भी हो आज तक नहीं हुई नहीं हो लोग की कल्पना में कल्पना में आगे उसको साकार करने का काम कर रहे हैं